आप हैं सिक्चा सुधार के साथ मैं हूँ नीरज एस्टेट परमानपत्र वितरन के बीच कल पटना हाई कोट में एस्टेट पी आईल की बड़ी सुनवाई इस बीच आपको बता दे कि एस्टेट परमानपत्र पराप्त करने के लिए आपके स्क्रीन पर जो फ़र्म है वो फ़र्म भरना होगा ऐसे में 2-3 नय जीलो के नाम आये हैं जहाँ पर आम अब भेहर्थियों को विबिन तारीकों में पर्मान पत्र प्राप्त होगा एस्टेट का बेगु सराय में 2-3 2022 से 6-3 2022 तक ये वित्रित होगा बात गया की करते हैं गया के संबंद में एक बड़ा लेटर जारी हुआ आप देख सकते हैं 2-3 2022 से गया में भी फॉर्म भरने के बाद आपको पर्मान पत्र उपलब्द कराया जाएगा जिस दिन आप फॉर्म भरेंगे उसके अगले दिन 2 बजे से 5 बजे के बीच आपको पर्मान पत्र इस्टेट का मिलेगा आप एदन का फॉर्मेट आपके स्क्रीन पर है आप देख सकते हैं इस बीच बड़ी खबर पत्ना हाई कोट से 55 नमबर पर एस्टेट PIL लिस्टेट है और कल सुक्रुबार यानि 25 फरवड़ी 2022 को पत्ना हाई कोट में PIL की बड़ी सुनवाई होगी आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं हाई कोट पत्ना के वेबसाइट पर इस सम्मंद में बड़ा अप्रेट दिया गया ऐसे में हाई कोट में एस्टेट PIL की बड़ी सुनवाई है और इस सुनवाई के बाद बड़ी जीत एस्टेट इनमेरिट अभ्याट जोगी देखना यह है कि कल पत्ना हाई कोट से क्या बड़ी खबर आती है आसा है कि संद्या 3 बजे तक पत्ना हाई कोट में एस्टेट PIL की बड़ी सुनवाई हो जाए ऐसे में कल संद्या 3 बजे हम इस सम्मंद में बड़ा अप्रेट आपको देंगे अभी की बड़ी खबर कल स्टेट PIL पच्पर नंबर पर लिस्टेट है और कल बड़ी सुनवाई होने की बड़ी संभाबना जिसा कि हमने आपको पहले ही बताया था कि अदिवक्ता ने ये कहा ता कि सुक्रवार के रोज एस्टेट पियायल की बड़ी सुनवाई हो सकती और कल वो बड़ा दिन है ऐसे में वीडियो पसंद रहा हो तो लाइक जरूर करें आप लाइक करना भूल जाते हैं धन्यवाद वीडियो देखने के लिए